Hello my dear friends, what is the meaning of motivation? Motivation का मतलब क्या होता है? Motivation की मीनिंग क्या होती है? Motivation कहाँ से आया? आज हम लोग इसके बारे में जानेंगे। उससे पहले एक छोटी सी स्टोरी। You know, आज से पाँच छः मंथ पहले दो लड़के मेरे बारे में बोलते हैं मेरे सामने कि अच्छा आप यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो? मैंने हाँ यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो। बोला भाई क्या भाई आप भी Motivation देते हो, आपने अपने लिए क्या उखाड़ लिया अब तक, आपने अपनी लाइफ में क्या कर लिया है, तो आप इतना Motivation देते हो, आप इतना ज्ञान देते हो। तो मैं बोल रहा हूँ कि भाई आपको क्या दिक्कत है भाई मेरे से, मैं तो आपको ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, मैं यूट्यूब पे क्यों वीडियो बना रहा हूँ ये आपको पता है क्या? तो उसने बोला कि नहीं आप तो फालतू के Motivation वाले वीडियो बनाते रहो, तो आपसे ज़्यादा बढ़िया तो और भी बहुत सारे लोग हैं। मैं बोला मैं Motivation के वीडियो नहीं बनाता हूँ भाई, मैं अपनी लाइफ की स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ और मैं अपनी लाइफ में हर दिन क्या सीखता हूँ वो आप लोगों से शेयर करता हूँ ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूँ। मैं किसी को अपने वीडियोस देखने के लिए नहीं बोलता हूँ, तो इसीलिए आप चिल करो, आप टेंशन मत लो, मैं आपको देखने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। तो coming back to the topic, Motivation कहाँ से आया? एक्चुअली Motivation जो वर्ड है वो एक लैटिन वर्ड से आया है, मोवेरे। मोवेरे एक लैटिन वर्ड है और मोवेरे का मतलब होता है टू मूव, मतलब कि मूव करना, एक्शन लेना। Motivation वर्ड को अगर इंग्लिश पर्सपेक्टिव से देखें, अगर उसको टुकड़ा करें तो एक आता है मोटिव और एक्शन, मतलब कि आप किस इंटेंशन से, आप किस मकसद से एक्शन लेते हो उसको Motivation बोलते हैं। वेल, एक्चुअली में Motivation है क्या? एक्चुअली में Motivation एक फीलिंग है, जैसे कि गुस्सा, डर, हैप्पीनेस, सैडनेस, जॉय, ये सब फीलिंग्स हैं। उसी तरह से Motivation भी एक फीलिंग है। जैसे आप हर वक्त गुस्से नहीं रह सकते हो और आप, आप हर वक्त खुश नहीं रह सकते हो, आप हर वक्त दुखी नहीं रह सकते हो, आप हर वक्त मस्ती में नहीं रह सकते हो, उसी तरह से आप हर वक्त मोटिवेटेड नहीं रह सकते हो, क्योंकि Motivation एक फीलिंग है और फीलिंग आती और जाती रहती है। एक ही फीलिंग हर वक्त एक जैसी नहीं रहती। आप कभी गुस्सा होगे, आप कभी खुश होगे, आप कभी दुखी हो जाओगे, आप कभी मौज मस्ती करोगे। उसी तरह से Motivation है। Motivation सिर्फ एक फीलिंग है। तो फिर यहाँ एक इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि भाई मोटिवेटेड रहा कैसे जाए और दुनिया के बहुत सारे लोग कैसे मोटिवेटेड रहते हैं। Motivation आता है एक्शन लेने से, Motivation आता है मूव करने से, कुछ करने से। क्योंकि जब आप कुछ करोगे तो आपको थोड़ा बहुत प्रोग्रेस दिखाई देगा, आपको दिखेगा कि मेरा ये काम थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है, तो आपको उस रिज़ल्ट को देख करके Motivation आएगा। लेकिन बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं, वो लोग ये सोचते हैं कि अगर मेरे अंदर Motivation आएगा, अगर मैं मोटिवेटेड होऊँगा तब मैं काम करूँगा। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। आप काम करोगे, आप उस काम से रिज़ल्ट देखोगे, तब Motivation आता है। और जब आप एक काम को कंसिस्टेंसी के साथ पाँच दिन करते हो, दस दिन करते हो, एक हफ्ता तक करते हो तो एक मोमेंटम बनता है और उस मोमेंटम में सबसे ज़्यादा Motivation आता है, क्योंकि जब आप एक मोमेंटम बनाते हो तो उस मोमेंटम को आपको तोड़ने का मन नहीं करता। फिर आप हर दिन उस मोमेंटम के साथ चले जाते हो और आपको Motivation आते रहता है। इसको बोलते हैं अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ Motivation. मुझे लगता है कहीं ना कहीं आप अगर दस दिन बीस दिन के लिए अपने आप को फोर्स करोगे कोई काम करने के लिए, आप अगर दस दिन के लिए भी कंसिस्टेंट हो जाओगे ना, तो आपके अंदर हंड्रेड परसेंट Motivation आ जाएगा। क्यों नहीं? क्योंकि मैंने देखा है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, क्योंकि जब मैं जर्नलिंग करने के बारे में सोच रहा था तो मैं कभी छोड़ रहा था, कभी जर्नलिंग कर रहा था। मतलब एक दिन किया तो दो दिन छोड़ दिया, तीन दिन छोड़ दिया। लेकिन मैंने सोचा कि मुझे ना एक हफ्ता तक कंटिन्यूसली जर्नलिंग करना है, तो फिर मैंने अपने आप को फोर्सफुली एक हफ्ता तक कंटिन्यू जर्नलिंग करवाया। उसके बाद मैंने देखा कि ये मेरे से अपने आप हो रहा है और मैंने उसके बाद नहीं छोड़ा। और मैं लगभग पिछले दो सालों से जर्नलिंग करना हूँ और बीच में कभी-कभी एक दो दिन छूट जाता है किसी वजह से, लेकिन नॉर्मली हर दिन जर्नलिंग करता हूँ क्योंकि ये मेरी आदत बन गई है, क्योंकि एक मोमेंटम बन गया है। और जब एक बार मोमेंटम बन जाता है तो फिर आपके अंदर एंडलेस Motivation आ जाता है। और यही सीक्रेट है सक्सेसफुल लोगों का, क्योंकि वो लोग अपने आप को कोई भी चीज़ करने के लिए फोर्सफुली दस दिन पंद्रह दिन करवाते हैं, उसके बाद उनके अंदर अपने आप इतना Motivation आ जाता है कि फिर वो लोग उस काम को छोड़ नहीं पाते और वो लोग कंटिन्यूसली करते रहते हैं। तो मेरा ये मानना है कि consistency is the secret of Motivation. आप कंसिस्टेंट रहो किसी भी चीज़ में, आपको उस चीज़ के अंदर अनलिमिटेड Motivation आएगी। वेल देन, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर बताएं ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.